हेलो एवरिवन, स्वागते आप लगों का मेरे यूटूब चैनल LWD चॉप में एक और नई वेकेंसी का नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है जिसमें 29 सितंबर तक किसी भी राज्य के कैनिरेट आवेधन कर सकते हैं ग्रेजुएट पास कैनिरेट कोई भी सब्जेक्ट से पोस्ट ग्रेजुएट आप हैं तो बिलकुल यहां पर आवेधन कर पाएंगे मूल वेतन यहां 50,925 से आपका स्टार्टिंग है और सैलरी जो है आपकी 96,765 तक रहने वाली है तो यहां पर सैलरी जो है आप देख सकते हैं 88,000 जो है पर मन्त आपकी यह मानिये कि आपको यह मिलेगी ही सबी राज्यों के कैनेट आवेधन कर सकते हैं Central Government की बिलकुल permanent vacancy है प्रशाशनिक अधिकारी का पद है चलिए देख लेते हैं official website पर vacancy जो है कहां से जारी की गई है और qualification कैसे आवेधन करना है notification में सारी चीज़ें दुबारा से चेक कर लेंगे The New India Insurance Company Limited की तरफ से vacancy है भारत सरकार का उपक्रम प्रशाशनिक अधिकारियों में जर्नलिस्ट और स्पेसलिस्ट स्रेडी 1 की भरती आई है इसमें जो है 50 पद जो है लेखा के हैं जर्नलिस्ट के 120 पद हैं और कुल जो है य आविदन सुलक का बुकतान 10 सितंबर से 29 सितंबर तक कर सकते हैं इसमें जो है ओनलाइन परिक्षा चरण 1 13 अक्टूबर 2024 को रहेगा चरण 2 में ओनलाइन परिक्षा वस्तूनिस्ट और वर्नात्मक दोनों होगी 17 नवंबर 2024 तक ठीक है तो बिलकुल प्रशाशनिक अधिका का पद है यदि आप आविदन करना चाते हैं यह वेबसाइट का लिंक है newindia.co.in किसी भी राज़ी के कैंडियेट यहां आविदन कर पाएंगे जर्नलिस्ट के लिए आपके पास जो है graduate की डिग्री या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए ठीक है 60% मा पोस्ट ग्रेजुएशन में इस पेस्ट लिस्ट के लिए क्या चाहिए तो इस पेस्ट लिस्ट के लिए केंडर सरकार द्वारा माननेता प्राप्त किसी समकक्ष योग्यता आपकी जो है यहां पर मांगी गई है चार्टेड अकाउंट कास्ट तथा मैनेजमेंट एवं किसी भी शेत्र में इसनातक या इसनातको तर नियुनतम 60% अंकों के साथ में अनसूचित जाती अनसूचित जन जाती PWVD के लिए 55% या फिर MBA वाले Finance PZDM Finance में M.com वाले 60% अंकों के सहित में चीक है सामानने उमीदवारों के लिए अधर कैटिगरी के लिए 55% मार्क् आपके पास जिगरी होनी चाहिए सेलडी मैंने आप लोगों को बता ही दी है आपकी जो है मूल वेतन यहाँ पूरा बता दिया गया है 50,925 तो आपकी बेसिक पे ही है उम्र सीमा यहाँ पर नियुनतम 21 और अधिकतम 30 वर्स है SCST को 5 साल की चूट है अन्य पिष्टा वर्ग नॉन क्रिमिलियर को 3 साल की दिव्यांग जन को 10 साल की भूतपूर सैनिक 5 साल की चूट दी गई है किदी किसी कैंडिडेट को इंग्लिस में प्रॉब्लम है तो हिंदी में भी जो है नोटिफिकेशन दिया गया है अभी आप लोगों को बता दिया जाएगा चैन कैसे होगा तो चैन बता दिया प्रारंबिक परिक्षा होगी आपकी चरण 1 में और उसके बाद जो है द्वित्य चरण में मुख्य परिक्षा रहेगी प्रारंबिक परिक्षा में क्या पूचा जाएगा तो अंग्रेजी तर्क ग्यान परिक्षा मात्रात्मक योगिता कुल 100 होंगे यहाँ पर प्रश्ण और जर्णालिस्ट के लिए वस्तूनिस्ट परिक्षा में तर्क ग्यान परिक्षा, अंग्रेजी भासा, सामन्ने ग्यान, मातरात्मक योग गिता यहाँ पर पून योग है 200 का स्पेशलिस्ट के लिए तरक ग्यान परिक्षा अंग्रेजी भासा की परिक्षा समानने ग्यान परिक्षा और मातरात्मक योग गिता फीस आप देखें आविदन सुल को जो है कितना है समानने कैटिगरी यहां पर EWS OBC 850 रुपे रहेगा अन्सूचित जाती अन्सूचित जन जाती PWD 100 रुपे मात रहेगे तो फीज बहुत जादा है और अधिकारी का पद है ठीक है तो सो समझ के जो है आप अपलाए करें क्योंकि इसमें जो है आप लोगों को एक्जाम भी फाइट करना है अन्सूचित जाती अन्सूचित जन जाती PWD ये कैंडिजेट तो अपलाए कर ही दें कहां पर प्रथम चरण की परिक्षा के लिए बताया गया है कि सेंटर जो है कहां-कहां बनाए जाएंगे तो आप देख सकते हैं पूरा जो है आप लोगों को पढ़ना है उसके बाद ही आवेदन करना है मैंने आप लोगों को बता दिया है कि the new India insurance company limited की तरफ से जो vacancy आई है notification चेक करने के लिए आपको क्या करना है सबसे नीचे चले आना है और जैसे ही आप नीचे आएंगे यहाँ पर recruitment section आपको नज़र आएगा इस पर आप लोग क्लिक कर लेंगे क्लिक करने के बाद यह page open होगा सबसे उपर दिखेगा recruitment of administrative officer 2024 यहाँ पर click here to apply online online आप apply कर सकते हैं इस पर क्लिक करके advertisement जो है English में, Hindi में दोनों में आप देख सकते हैं तो यह vacancy थी, बिल्कुल permanent मिलेंगे next video में, thank you